साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। हमारी आज की साखी का विषय है कुबेर का घर। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, हमारी पृथ्वी पर, हमारी धरती पर तीन ही रतन हैं, जल, अन्न और सुभाषित। सुभाषित मतलब मीठी बोली। मूर्ख लोग पत्थर के टुकड़ों, हीरे, मोती, माणिक्य आदि को रतन कहते हैं। आइए इस साखी कुबेर के घर को हम अच्छे से सुनते हैं। एक साधु बड़े ही विचित्र स्वभाव का था। वो बोलता कम था और उसके बोलने का ढंग भी थोड़ा अजीब था। उसकी मांग सुनकर सब लोग हंसते थे, कोई चिढ़ जाता था तो कोई उस साधु की मांग सुनी अनसुनी करके अपने काम में लग जाता। तो वो साधु प्रत्येक घर के सामने खड़ा होकर पुकारता, माई अंजुली भर मोती देना, ईश्वर तुम्हारा कल्याण करेगा, तुम्हारा भला करेगा। तो साधु की यह विचित्र मांग सुनकर स्त्रियां चकित हो उठती थीं। वे कहती थीं, बाबा यहाँ तो पेट भरने के लाले पड़े हैं, तुम्हें इतने ढेर सारे मोती कहाँ से दे सकेंगे? किसी राजमहल में जाकर मोती मांगना। जाओ बाबा जाओ, तुम आगे बढ़ो। साधु को खाली हाथ गांव छोड़ता देख एक बुढ़िया को उस साधु पर दया आई। तो उस बुढ़िया ने साधु को अपने पास बुलाया। उसकी हथेली पर एक नन्हा सा मोती रखकर वो बुजुर्ग बोली, साधु महाराज, मेरे पास अंजुली भर मोती तो नहीं है, नाक की नथुनी टूटी तो यह एक मोती मिला है, मैंने इसे संभाल कर रखा है, यह मोती ले लो। मेरे पास एक मोती है, मेरे गांव से कोई खाली नहीं जाना चाहिए, इसीलिए तुम्हें सौंप रही हूँ, कृपया कर इसे स्वीकार करें, हमारे गांव से खाली हाथ मत जाएं। अब बुढ़िया के हाथ का नन्हा सा मोती देखकर साधु हंसने लगा। साधु बोला, माताजी यह छोटा सा मोती मैं अपनी फटी हुई झोली में कहाँ रखूं, इसे आप अपने ही पास रखना। ऐसा कहकर वो विचित्र साधु उस गांव से बाहर निकल पड़ा। दूसरे गांव में आकर वो साधु प्रत्येक घर के सामने खड़ा होकर पुकारने लगा, माताजी प्याली भर मोती देना, ईश्वर तुम्हारा कल्याण करेगा, तुम्हारा भला करेगा। तो साधु की वह विचित्र मांग सुनकर वहां की स्त्रियां भी अचंभित हो उठीं। वहां पर भी साधु को प्याली भर मोती नहीं मिले। अंत में निराश होकर वो वहां से भी खाली हाथ जाने लगा। उस दूसरे गांव के एक छोर में किसान का एक ही घर था। वहां मोती मांगने की चाह उसे घर के सामने ले गई। तो घर के सामने खड़ा होकर साधु बोला, माताजी प्याली भर मोती देना, ईश्वर तुम्हारा भला करेगा, तुम्हारा कल्याण करेगा। साधु ने पुकार लगाई। किसान सहसा बाहर आया। उसने साधु के लिए ओसारे में चादर बिछाई और साधु से विनती की कि साधु महाराज पधारिए, विराजमान होइए। किसान ने साधु को प्रणाम किया और मुड़कर पत्नी को आवाज़ दी, लक्ष्मी बाहर साधु जी आए हैं, इनके दर्शन कर लो।
तो किसान की पत्नी बाहर आई, उसने साधु जी के पांव धोकर दर्शन किए। किसान ने कहा, देख लक्ष्मी, साधु जी अभी भूखे हैं, इनके भोजन की तुरंत व्यवस्था करना, अंजुली भर मोती लेकर पीसना और उसकी रोटियां बनाना, तब तक मैं मोतियों की गागर लेकर आता हूँ। ऐसा कहकर वह किसान खाली गागर लेकर घर के बाहर निकला। कुछ समय पश्चात किसान लौट आया। तब तक लक्ष्मी ने भोजन बनाकर तैयार कर रखा था। साधु ने पेट भर भोजन किया, वह प्रसन्न हुआ। उसने हंसकर किसान से कहा कि बहुत दिनों के बाद कुबेर के घर का भोजन मिला है, मैं बहुत प्रसन्न हूँ। अब तुम्हारी याद आती रहे, इसीलिए मुझे कान भर मोती देना, मैं तुम दंपति को सदैव याद करूँगा। उस पर किसान ने हंसकर कहा, साधु महाराज, मैं अनपढ़ किसान आपको कान भर मोती कैसे दे सकता हूँ, आप तो ज्ञान संपन्न हैं, इस कारण हम दोनों आपसे कान भर मोतियों की उपेक्षा रखते हैं। तो साधु ने आंख बंद करके कहा, नहीं किसान राजा, तुम अनपढ़ नहीं हो, तुम तो विद्वान हो, इसी कारण तुम मेरी इच्छा पूरी करने में सक्षम रहे। मेरी विचित्र मांग पूरी होने तक मैं हमेशा भूखा प्यासा हूँ। जब तुम जैसा कोई कुबेर भंडारी मिल जाता है तो मैं पेट भर कर भोजन कर लेता हूँ। साधु ने किसान की ओर देखा और कहा, जो फसल के दानों, पानी की बूंदों और उपदेश के शब्दों को मोती समझता है, वही मेरी दृष्टि से सच्चा कुबेर का घर है। मैं वहाँ पेट भरकर भोजन करता हूँ, फिर वह भोजन दाल रोटी हो या चटनी रोटी, प्रसन्नता का नमक उसमें स्वाद भर देता है। जहाँ आतिथ्या का वास हो वहाँ मुझे भोजन अवश्य मिल जाता है। अच्छा, मुझे चलने की अनुमति दें। ईश्वर तुम्हारा कल्याण करे, तुम्हारा भला करे। तो उस किसान दंपत्ति को आशीर्वाद देकर साधु महाराज आगे चल पड़े। आज संगत जी, एक सेठ बड़ा साधु सेवी था। जो भी संत महात्मा नगर में आता, सेठ उन्हें अपने घर बुलाकर उनकी सेवा करता। एक बार एक महात्मा जी सेठ के घर आए। सेठानी महात्मा जी को भोजन कराने लगी। सेठ जी उस समय किसी काम से बाजार चले गए। भोजन करते करते महात्मा जी ने स्वाभाविक ही सेठानी से कुछ प्रश्न पूछे। पहला प्रश्न पूछा, तुम्हारे बच्चे कितने हैं? सेठानी ने जवाब दिया कि ईश्वर की कृपा से चार बच्चे हैं। फिर महात्मा ने पूछा कि तुम्हारा धन कितना है? उत्तर मिला, महाराज ईश्वर की अति कृपा है, लोग हमें लखपति कहते हैं। महात्मा जी जब भोजन कर चुके तो सेठ जी भी बाजार से वापस आ गए। सेठ जी महात्मा जी को विदा करने के लिए साथ चल दिए। रास्ते में महात्मा जी ने वही प्रश्न सेठ से भी किए जो उन्होंने सेठानी से किए थे। पहला प्रश्न, तुम्हारे बच्चे कितने हैं? सेठ ने कहा, महाराज मेरा एक पुत्र है। महात्मा जी ने दिल में सोचा कि ऐसा लगता है सेठ जी झूठ बोल रहे हैं। इनकी पत्नी ने कहा था चार बच्चे हैं और हमने खुद भी तीन चार बच्चे इनके घर में आते जाते देखे, ये कहता है मेरा एक ही पुत्र है। महात्मा ने दोबारा प्रश्न पूछा कि सेठ जी तुम्हारा धन कितना है? सेठ जी ने कहा, मेरा धन पच्चीस हजार रुपया है।
महात्मा जी फिर हैरान हुए कि इसकी पत्नी कहती थी कि लोग हमें लखपति कहते हैं, इनके इतने कारखाने और कारोबार चल रहे हैं और ये कहता है मेरा धन पच्चीस हज़ार रुपये है। फिर महात्मा जी ने पूछा, सेठ जी तुम्हारी आयु कितनी है? सेठ ने कहा, महाराज मेरी आयु चालीस वर्ष की है। अब महात्मा जी ये उत्तर सुनकर हैरान हुए कि सफ़ेद इसके बाल हैं, देखने में ये साठ सत्तर साल का वृद्ध प्रतीत होता है और ये अपनी आयु चालीस वर्ष बता रहा है। वो सोचने लगे कि सेठ अपने बच्चों और धन को छुपाए, परंतु आयु को कैसे छुपा सकता है। महात्मा जी रह न सके और बोले, सेठ जी ऐसा लगता है तुम झूठ बोल रहे हो। सेठ जी ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज झूठ बोलना तो वैसे ही पाप है और संतों के साथ झूठ बोलना तो और भी बड़ा पाप है। आपका पहला प्रश्न मेरे बच्चों के विषय में था। वैसे मेरे चार पुत्र हैं, किंतु मेरा आज्ञाकारी पुत्र एक ही है। उसी एक को ही मैं अपना पुत्र मानता हूँ। जो मेरी आज्ञा में नहीं रहते वो मेरे पुत्र कैसे? दूसरा प्रश्न आपका मेरे धन के विषय में था, तो महाराज मैं उसी को धन समझता हूँ जो परमार्थ की राह में लगे। मैंने जीवन भर पच्चीस हज़ार रुपये ही परमार्थ में लगाए हैं, वही मेरी असली पूंजी है। जो धन मेरे मरने के बाद सगे संबंधी ले जाएं वो मेरा कैसे हुआ? तीसरा प्रश्न आपने मुझसे मेरी आयु पूछी, तो चालीस वर्ष पूर्व मेरा मिलाप एक आप जैसे साधु से हुआ था। उनकी चरण शरण ग्रहण करके मैं तब से भजन अभ्यास और साधु सेवा कर रहा हूँ, इसीलिए मैं इसी चालीस वर्ष की अवधि को ही अपनी आयु समझता हूँ। साध संगत जी, जब कभी संत महापुरुषों का मिलाप होता है, उनकी संगति में जाकर ही भगवान की याद आती है, तो वास्तव में वही घड़ी सफल है, शेष दिन जीवन के निरर्थक हैं। अगर आज की ये साखी आप सभी को अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना धन nirankar ji.